देश के लिए bronze medal जीतने वाली हॉकी टीम में बिहार का एक बेटा vivek sagar prasad भी शामिल है। वह सिवान के कन्हौली गांव के मूल निवासी है। भारतीय पुरुष हॉकी टीम के 49 साल बाद टोक्यो ओलंपिक में सेमीफाइनल्स मैच खेलने को लेकर सभी उत्साहित है, लेकिन बहुत ही कम लोगों को पता होगा कि इस टीम में सिवान जिले का भी एक खिलाड़ी शामिल है। जी हाँ, मिडफील्डर vivek sagar Siwan जिले के रघुनाथपुर प्रखंड के कन्हौली निवासी रोहित प्रसाद के पुत्र हैं। हालांकि vivek sagar का परिवार मध्य प्रदेश के इटारसी के हुसैनाबाद में रहता है और वह उसी राज्य की ओर से खेलता भी है। भले ही विवेक दूसरे राज्य से खेलते हैं, लेकिन अपने पैतृक गांव से उनका गहरा नाता है। पड़ोसी धनंजय बताते हैं कि करीब 7-8 साल पहले विवेक अपने पैतृक गांव आए थे। उस समय उन पर खेल का दबाव ज्यादा नहीं था, लेकिन जब से अंडर 19 में सिलेक्शन हुआ है तब से वे गांव नहीं आ सके हैं। समय अभाव से भले ही विवेक का गांव आना जाना कम हो गया है, लेकिन उनके माता पिता का जुड़ाव आज भी गाँव से उतना ही है जितना पहले था। इधर vivek sagar को भी बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ है। आप कमेंट में vivek sagar को बधाई दे सकते हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और हाँ, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.